यह है dudh ka peda। Dudh ka peda बनाना बिल्कुल आसान है, बहुत जल्दी से बन जाता है। सभी मिठाइयों से अच्छा लगता है, दूध का पेड़ा हो या बर्फ़ी हो, और फटाफट बन जाता है। इसमें सामान भी बहुत कम लगता है। इसे आप व्रत में खा सकते हैं बिना मिलावट के, एकदम शुद्ध दूध का पेड़ा है। ये पेड़ा मुंह में जाते ही मक्खन की तरह घुल जाता है और बिना झंझट के बन जाता है। ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है।
नमस्कार, Vaishnavi Easy Cooking में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
Dudh ka peda बनाने के लिए मैं 700 एम एल दूध ले ली हूँ और इसमें उबाल आने देती हूँ। दूध में उबाल आ चुका है। जब दूध में उबाल आ जाए तो इसे लगातार चलाते जाएं और साइड से मलाई निकाल कर अंदर करते जाएं इस तरीके से, नहीं तो किनारे पर चिपक जाएगी और जल भी जाएगी मलाई और पेड़ा भी नहीं अच्छा लगेगा खाने में, स्मूथ नहीं लगेगा। इसलिए लगातार चलाते हुए कढ़ाई के तले तक चलाएं ताकि नीचे पकड़े ना। और इसमें हम चीनी डाल देंगे। 80 ग्राम चीनी डाली हूँ। इससे ज़्यादा चीनी डाल देंगे तो ज़्यादा मीठा हो जाएगा। यदि आपको पसंद हो थोड़ा बहुत कर सकते हैं, ज़्यादा कम भी कर सकते हैं। फिर से उबाल आ गया। चीनी डालने के बाद एक बार पानी हो जाता है तो इसे ऐसे लगातार चलाते जाएंगे। अब थोड़ा गाढ़ा हो गया है। जब दूध गाढ़ा हो जाए ना तब गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर लें। थोड़ी देर और पकाएंगे, 3-4 मिनट, और लगातार चलाते जाएंगे। इसमें मैं आधा चम्मच गुलाब जल डाल दे रहा हूँ। आप छोटी इलायची भी डाल सकते हैं, 3-4 उसका पाउडर, और केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। गैस के फ्लेम में बंद कर दे रही हूँ। काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। ये ठंडा होकर बिल्कुल इकट्ठा हो जाएगा। इस तरीके से हो जाए, इतना गाढ़ा आप देख पा रहे होंगे, तो गैस बंद कर दें, लेकिन लगातार चलाते जाएं। अभी ये एकदम इसका कलर भी वाइट हो जाएगा और आटे की तरह एकदम इकट्ठा हो जाएगा, डो की तरह बन जाएगा। इसको जितना चलाएंगे उतना ही इसका कलर सफ़ेद होगा पेड़े का। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसमें तेल घी के कोई ज़रूरत नहीं रहती है, हेल्दी भी होता है। फुल फैट का दूध लेंगे तो ज़्यादा मावा पड़ता है। अब आप देखें इसका कलर भी सफ़ेद हो गया है और आटे की तरह इकट्ठा हो गया है, एकदम स्मूथ है मक्खन की तरह। इस तरीके से मैं इकट्ठा कर ले रही हूँ। अभी नरम है काफ़ी, जैसे जैसे ठंडा होगा थोड़ा सा और ये टाइट होगा। अब इसका हम पेड़ा बना लेंगे। पेड़े के साइज थोड़ा छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हैं, कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं पेड़े में। मैं कई तरह के पेड़ा बनाए हूँ, कई तरह के डिज़ाइन बनाए हूँ उन पेड़ों पे। इसी चैनल पे हमारे आप देख सकते हैं। पहले ऐसे गोल करके ऐसे मैं डिज़ाइन हल्का सा दे दी हूँ।
इसे आप व्रत में खा सकते हैं, किसी भी त्यौहार में बना सकते हैं। आपके घर में कोई पूजा हो तो प्रसाद के लिए बना सकते हैं। दूध का प्रसाद चढ़ाते हैं किसी भी पूजा में। आप अपने घर पे शुद्ध बना सकते हैं। पेड़ा तैयार है। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर करें। एकदम सॉफ्ट है। लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।